नमस्कार साथियों, मैं जितेंद्र सिंह चौहान आपके अपने यूटयूब चैनल GURU CHAUHAN GK पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। साथियों, जैसा आप जानते हैं, Rajasthan Police Constable की विज्ञप्ति जारी हो गई है और उसका सिलेबस भी जारी कर दिया गया है। नवीनतम सिलेबस में कुछ परिवर्तन किए गए हैं, अतः उसके बारे में मैं आपके समक्ष जानकारी देने के लिए उपस्थित हुआ हूं। तो क्या उसका मापदंड रहेगा, क्या उसमें आगे प्रक्रियाएं रहने वाली हैं, उसकी हम चर्चा करने जा रहे हैं। ये राजस्थान पुलिस की विज्ञप्ति का विज्ञापन है जो दिनांक 3 अगस्त 2023 को जारी की गई है। 3578 रिक्त पदों पर भर्ती के लिए समान पात्रता परीक्षा सीनियर सेकेंडरी लेवल 2022 में न्यूनतम प्राप्तांक वाले अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। अब ध्यान रखना है, जिन विद्यार्थियों ने जो सीईटी की एग्जाम दी थी 10+2 वाली, वो क्वालिफाई जिन्होंने किया है उनको ही ये परीक्षा देने का मौका पड़े, मिलेगा। और उसमें सामान्य, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, जिनके सीईटी 10+2 में 120 अंक आए हैं, यानी 40% अंक आए हैं, वो इस परीक्षा के लिए पात्र होंगे। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति में जिनके 108 अंक सीईटी 10+2 में आए हैं, वो 36% अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थी ये परीक्षा के पात्र होंगे। Tribal sub plan area TSP area के जिन विद्यार्थियों के 90 अंक आए हैं, 30% अंक हैं, वे विद्यार्थी जिन्होंने 10+2 सीईटी में इतने अंक प्राप्त किए हैं, वे इस परीक्षा के लिए पात्र रहेंगे। और अगर आगे बात करें तो कुछ बातें हमें ध्यान रखनी है कि इस परीक्षा का क्या प्रोसेस रहने वाला है। परीक्षा का चरण है शारीरिक दक्षता, पहले फिजिकल होगा और फिजिकल के बाद में उसका कंप्यूटर आधारित परीक्षा आयोजित होगी। तो पहले शारीरिक दक्षता या मापतोल परीक्षा होगी। जो कांस्टेबल सामान्य इंटेलिजेंट पुलिस दूरसंचार जो होगा उसके लिए ये, अ, क्वालिफाइंग कंप्यूटर आधारित परीक्षा 150 अंक की होगी। दक्षता परीक्षा उसके लिए लागू नहीं है। और अगर उसे विशेष योग्यता एनसीसी, होमगार्ड, पुलिस से संबंधित विषयों का डिप्लोमा उपाधि प्राप्त है तो उनके आधार पर उन्हें 20 अंक प्रदान किए जाएंगे। ये कांस्टेबल सामान्य इंटेलिजेंस पुलिस दूरसंचार के लिए होगा, तो उनका ये प्रोसेस रहेगा। और जो कांस्टेबल चालक या घुड़सवार या श्वान दल के लिए होंगे उनकी एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगी 150 अंक की और उनकी दक्षता परीक्षा होगी 30 अंक की। उनके लिए विशेष योग्यता के कोई नंबर नहीं है, अर्थात इसमें तो 170 नंबर का टेस्ट होगा और इसमें 180 नंबर से उनका अंकों का योग रहने वाला है। और तीसरी कैटेगरी है कांस्टेबल बैंड।
उनके लिए <coughs> कंप्यूटर आधारित परीक्षा लागू नहीं है, उनके लिए दक्षता परीक्षा के 30 अंक है और उनके लिए विशेष योग्यता भी लागू नहीं है। उनका जो <coughs> टेस्ट होगा वो मात्र 30 अंकों का ही होगा। तो ये चयन का मापदंड रहने वाला है। अब शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए जो मापदंड निर्धारित किए गए हैं, 5 किलोमीटर की दौड़ निर्धारित की गई है। कांस्टेबल, सामान्य, इंटेलिजेंस, चालक, बैंड, घुड़सवार, श्वान दल, पुलिस दूरसंचार, पुरुषों के लिए 25 मिनट है तो महिलाओं के लिए 35 मिनट है, भूतपूर्व सैनिक के लिए 30 मिनट है, तो ट्राइबल सब प्लान क्षेत्र अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए 30 मिनट है। ये शारीरिक दक्षता परीक्षा जो सो फिजिकल का टेस्ट जो बच्चों ने सीईटी में टेन प्लस टू में अलग-अलग कैटेगरीज में अंक प्राप्त किए हैं, जो चयन के लिए उपयुक्त हैं, उनको ये शारीरिक दक्षता परीक्षा देनी होगी, उसका ये मापदंड रहने वाला है। जो शारीरिक दक्षता परीक्षा के बाद में जो कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, 150 अंकों का होगा, जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप 150 प्रश्न होंगे तथा जिसकी 2 घंटे समय अवधि होगी। प्रत्येक प्रश्न का सही उत्तर देने पर 1 अंक होगा तथा गलत उत्तर देने पर 25% अंक काटा जाएगा। अतः माइनस एक बटा चार इसकी जो है माइनस मार्किंग वो एक बटा चार है। एक सवाल सही होने पर 1 अंक मिलेगा और एक गलत होने पर पॉइंट टू फाइव नंबर कट जाएंगे। और ये परीक्षा ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड होगी, ध्यान रखना है। अब इसका क्या-क्या सिलेबस है, एक तो इसमें 3 भाग हैं, भाग ए, भाग ब और भाग स। भाग ए में रीजनिंग यानी विवेचना और तार्किक योग्यता और कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान, इसके 60 प्रश्न आएंगे, एक सवाल एक नंबर का है, अतः 60 अंक के होंगे। भाग ब में जनरल जीके, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, करंट जीके, महिला एवं बच्चों के अधिकार, बाल अपराध, राजस्थान सरकार द्वारा प्रचलित सरकारी योजनाएं, ये नया पार्ट जोड़ा गया है, वह संस्थाओं के संबंध में जानकारी, अतः योजनाओं की जानकारी होनी चाहिए, करंट जीके आना चाहिए, सामान्य विज्ञान आनी चाहिए, सामान्य ज्ञान आना चाहिए, सामान्य सामाजिक विज्ञान आना चाहिए। 45 प्रश्न होंगे जो 45 अंकों के होंगे। और भाग से में राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान का भूगोल, राजनीति एवं आर्थिक स्थिति, 45 प्रश्न आएंगे जो 45 अंकों के होंगे, यानी कुल 150 सवाल आएंगे जो 150 अंकों के होंगे और ये सिलेबस निर्धारित किया गया है।
हमारे Dron App में कोर्स का सिलेबस क्या रखा गया है, according to syllabus Rajasthan police की परीक्षा के अनुसार विवेचना एवं तार्किक योग्यता के हमने बहुत सारे वीडियोस डाले हैं। अकॉर्डिंग टू सिलेबस कंप्यूटर के सामान्य ज्ञान को हमने समाहित किया है। सामान्य ज्ञान और सामाजिक विज्ञान में हमने भारतीय इतिहास, भारतीय व विश्व का भूगोल, भारतीय संविधान और भारत व विश्व के सामान्य ज्ञान को हमने समाहित किया है। सामान्य विज्ञान के लेक्चर इसमें डाले गए हैं। समसामयिक विषय में हमने इंडिया और वर्ल्ड के करंट जीके को शामिल किया है तथा हमने राजस्थान के करंट जीके को भी शामिल किया है। महिला एवं बाल अपराध के काफी सारे वीडियोस हमने डाले हैं। फिर ये नया पार्ट है, ये न्यू है, जो पहले राजस्थान पुलिस में नहीं था, इसे जोड़ा गया है। राजस्थान सरकार द्वारा प्रचलित सरकारी योजनाएं व संस्थाओं के संबंध में जानकारी, उसमें हमने दो पार्ट रखे हैं, राजस्थान में जन कल्याणकारी योजनाएं और राजस्थान में राज्य सरकार की फ्लैगशिप योजनाएं, इनको हमने समाहित किया है। और फिर राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की इकोनॉमिक्स यानी आर्थिक स्थिति, राजस्थान की राजव्यवस्था यानी राजनीतिक स्थिति और राजस्थान सामान्य ज्ञान विविध, हमने इन सभी जो टॉपिक्स दिए गए हैं इन पर बहुत ही अच्छे विषय विशेषज्ञों के माध्यम से अलग-अलग विशेषज्ञ हैं। रीजनिंग के एक्सपर्ट ने रीजनिंग पढ़ाई है, तो कंप्यूटर के विशेषज्ञ ने कंप्यूटर पढ़ाया है, भारत के जीके के भूगोल के अलग विशेषज्ञ हैं, इतिहास के विशेषज्ञ अलग हैं, इसी प्रकार करंट जीके के अलग विशेषज्ञ हैं, महिला एवं बाल अपराध के अलग विशेषज्ञ हैं। यानी हर विषय के वे बेहतरीन शिक्षक जो ऑफलाइन मोड पर 10-10, 15-15, 20-20 सालों से पढ़ा रहे हैं, उन शिक्षकों के माध्यम से ये पूरा रिकॉर्डेड कोर्स हमने तैयार किया है। और क्या इसका आपको आज बेनिफिट दिया जा रहा है, आज लॉन्चिंग ऑफर है, कंप्लीट रिकॉर्डेड कोर्स है जो तीन हजार रुपए का कोर्स था, जो आपको पिछहत्तर परसेंट डिस्काउंट पर मात्र सात सौ पचास रुपए में आज प्रदान किया जा रहा है। ये Dron App में आपको ये कोर्स मिलेगा और इसकी वैधता एक साल तक रहने वाली है, वैलिडिटी वन ईयर तक है। तो देरी किस बात की, सबसे पहले तो आपको Dron App को डाउनलोड करना है, क्योंकि जब तक आप उसको डाउनलोड नहीं करेंगे तो उस कोर्स पर नहीं जा सकते। फिर आप वहां जाकर कोर्स को देख सकते हैं कि किस कंटेंट में कितने कितने वीडियोस डाले गए हैं, क्या उसका मापदंड रखा गया है, फिर आप उस कोर्स को खरीद सकते हैं। तो ये एक सुनहरा अवसर है आप लोगों के लिए, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप मात्र सात सौ पचास रुपए में एक कंप्लीट पुलिस का कोर्स, रिकॉर्डेड कोर्स आप Dron App से प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि फिजिकल के बाद रिटन टेस्ट होगा, अतः विद्यार्थियों को इतना मौका नहीं मिल पाएगा कि वो इसको फिर बाद में बहुत अच्छे तरीके से तैयार करें। तो अभी ही देरी ना करें। जिन विद्यार्थियों के, क्योंकि फिजिकल तो ग्रामीण क्षेत्र के विद्यार्थी ज्यादातर राजस्थान पुलिस की परीक्षा देते हैं और ज्यादातर फिजिकल फिट होते हैं, कोई पांच सात परसेंट को छोड़कर पचानवे परसेंट लोग फिजिकल फिटनेस को प्राप्त करते हैं और फिजिकल आराम से क्लियर कर जाते हैं पांच किलोमीटर की दौड़। तो दिक्कत तो फिर रिटन टेस्ट के आधार पे होनी है। तो रिटन टेस्ट की तैयारी एक दिन में नहीं की जा सकती, उसके लिए इतने सारे विषय हैं और उनको पढ़ना बहुत ही जरूरी है, तभी आप इसको क्लियर कर पाएंगे। तो Dron App विद्यार्थी हित में क्रांति की ओर अग्रसर है। डॉक्टर एस मंगल सर के मार्गदर्शन में यह Dron App तैयार किया गया है। चौहान पब्लिकेशन की पुस्तकें पूरे राजस्थान में अपनी क्वालिटी के लिए जानी जाती हैं और अब Dron App भी विद्यार्थी हित में बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज, बहुत अच्छी अच्छी ई BOOKS आपके लिए तैयार कर रहा है। तो देरी किस बात की, Dron App को डाउनलोड कीजिए और पढ़ने का मजा लीजिए। धन्यवाद साथियों, जय हिंद साथियों।